दिल्ली एनसीआर में तेज बारिश के आसार, यूपी, राजस्थान समेत इन राज्यों में जमकर बरसेंगे बादल। आपको बता दें, मौसम विभाग द्वारा मौसमी गतिविधियों को देखते हुए विभिन्न राज्यों और जिलों में भारी बारिश या अति भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। इस दौरान दिल्ली, यूपी, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड प्रदेश के अन्य राज्यों में झमाझम बारिश का दौर जारी रहेगा, जिससे लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिलती रहेगी। कई राज्यों में बारिश के कारण जल जमाव के कई जिलों में बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। कहीं लगातार बारिश से सालों के रिकॉर्ड टूट गए हैं तो वहीं कुछ राज्यों में ऐसे ही सामान्य से कम वर्षा दर्ज की जा रही है। इस साल राजस्थान में अट्ठावन प्रतिशत बारिश दर्ज की गई है, जबकि बिहार में सामान्य से सत्ताईस प्रतिशत कम बारिश हुई है। मौसम विभाग ने राजस्थान के कई इलाकों में भारी से अति भारी बारिश का सिलसिला अभी कुछ दिन तक जारी रहने का अनुमान जताया है। मौसम केंद्र जयपुर के अनुसार एक कम दबाव का क्षेत्र आज भी अवदाब डिप्रेशन बन गया है और फिलहाल उत्तर पूर्वी मध्य प्रदेश के ऊपर बन गया है और आगामी 24 घंटों में इसके उत्तर पश्चिमी दिशा में पश्चिमी उत्तर प्रदेश की ओर आगे बढ़ने का प्रबल अनुमान है। उत्तर प्रदेश के कई जिलों के लिए रेड अलर्ट और ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए अगले 48 घंटों में भारी बारिश होने का पूर्वानुमान जताया है। मथुरा और आगरा को लेकर रेड अलर्ट जारी तहत रखा है। उत्तराखंड में पिछले कुछ दिनों से जमकर बारिश हो रही है और बारिश का दौर अभी भी जारी रहेगा। मौसम विभाग ने बताया कि उत्तराखंड के देहरादून समेत कई शहरों में अगले 10 दिनों तक मध्यम से भारी बारिश होगी। मौसम विभाग ने बिहार की राजधानी पटना समेत दरभंगा, बक्सर, भोजपुर, नालंदा, गया, नवादा, बेगूसराय, शेखपुरा, औरंगाबाद, अरवल, लखीसराय, रोहतास, कैमूर, गोपालगंज, सिवान, सारण, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, मधुबनी, सीतामढ़ी, वैशाली, समस्तीपुर, मुजफ्फरनगर और शिवहर में हल्की बारिश की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने 12 से 13 सितंबर को अच्छी बारिश होने की संभावना जताई है। ऐसा मानसून ट्रफ का दिल्ली के करीब होने के कारण होगा। 12 सितंबर को तो बारिश और का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इस कारण कुछ इलाकों में तेज बारिश की संभावना है और 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा चलने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार 14 सितंबर से बारिश में कमी आएगी और उसके बाद बारिश में कमी देखने को मिलेगी। दिल्ली में सुबह आसमान में काले बादल छाए हुए हैं। इस कारण दिन में और रात जैसी स्थिति हो गई है। मध्य प्रदेश में आफत की बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने प्रदेश के सात जिलों में अति भारी बारिश और इक्कीस जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। इसके अलावा पूरे प्रदेश में हल्के से लेकर मध्यम स्तर की बारिश होने के आसार हैं। राजधानी भोपाल सहित कई जिलों में पिछले 24 घंटों में रुक रुक कर तेज और मध्यम बारिश हो रही है। प्रदेश के निचले इलाकों में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। मौसम विभाग का कहना है कि प्रदेश के पूर्वी हिस्सों में आसपास कम दबाव का क्षेत्र बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ट्रफ लाइन उमरिया, बीकानेर, गुना और कोटा के मानसूनी सिस्टम से होते हुए पूरी और बंगाल की खाड़ी तक जा रही है। गुजरात के दक्षिणी हिस्से में चक्रवात भी दिखाई दे रहा है। एक ट्रफ लाइन इस मानसूनी सिस्टम से होते हुए केरल तक बनी हुई है। मौसम विभाग ने यह सिस्टम जारी करते हुए केरल तक बनी हुई मौसमी सिस्टम को जारी कर दिया है। मौसम विभाग के मुताबिक गहरा कम दबाव का क्षेत्र जल्द ही प्रदेश के उत्तरी हिस्से में पहुँच सकता है। इस वजह से पूरे प्रदेश में झमाझम बारिश होगी।